हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे सेकंड चैप्टर स्टार्ट। ठीक है, तो सेकंड चैप्टर के जो है हम एग्जाम्पल कर रहे हैं। देखिए, सब मैट्रिक्स ऑफ ए मैट्रिक्स, ये जो बेसिक है वो आपने प्लस टू में भी किया हुआ है। माइनर ऑफ ए मैट्रिक्स कैसे निकालते हैं, और मैंने एक वीडियो भी डाली हुई है इसके ऊपर कि माइनर को फैक्टर की, तो आप वो चेक कर सकते हैं। ठीक है, Rank of Matrix जो है वो मैं आपको बता रही हूँ कैसे निकालते हैं। देखो, Rank of Matrix जो होता है, अभी तक हमने किया Rank of Matrix कैसे निकालते हैं कि जितनी भी नॉन जीरो रोज होती है, ठीक है, जितनी भी नॉन जीरो रोज होती है वो सारी क्या होती है आपकी Rank of Matrix होती है। जैसे कि मान लीजिए, और एक डेफिनेशन देख लो कि let A is equal to में this be M cross N, मतलब M row N column, non zero matrix है, कोई नॉन जीरो मैट्रिक्स है, ठीक है। तो the non negative integer then non negative, कोई भी नॉन नेगेटिव, नेगेटिव नहीं होना चाहिए, वो इंटीजर क्या कहलाता है, रैंक ऑफ ए कहलाता है। इफ यदि A has at least one non zero minor of order R, यदि ए जो है वो कम से कम एक जो है ना उसमें नॉन जीरो माइनर होना चाहिए। मतलब जैसे कि मान लीजिए आपके पास ये मैट्रिक्स है, ये वाली मैट्रिक्स है जो एग्जाम्पल में दे रखा है, आपके पास इनमें से कम से कम एक एलिमेंट ऐसा होना चाहिए जो नॉन जीरो हो। देखो यहाँ रो है, यहाँ पर दो जीरो है, लेकिन वन ऐसा है ना जो कि एक रो के अंदर नॉन जीरो एलिमेंट है, यहाँ पर एक रो के अंदर टू जो है वो आपका नॉन जीरो एलिमेंट है, यहाँ पर दो नॉन जीरो एलिमेंट है। तो मतलब पूरी रो में से एक एलिमेंट जो होता है, एक माइनर ऐसा होना चाहिए जो नॉन जीरो हो, तो वो क्या कहलाती है, हमारी रैंक कहलाती है। जैसे every minor of order R plus one of A if any is zero, every minor of order, कि कोई भी माइनर अगर ऑर्डर का R plus one of A का अगर जीरो है, अगर गिवन है इस तरीके से, तो इफ एनी इज जीरो, तो इसका मतलब क्या है, कोई ना कोई वहां पर क्या है, जीरो है। या सीधे से वर्ड में अगर मैं आपको ये बात कहूँ कि the rank of a matrix is the highest order of a non zero minor, तो सीधा सा यही आंसर है कि Rank of Matrix आपका क्या होता है कि हाईएस्ट ऑर्डर होता है किसका, नॉन जीरो एलिमेंट का। ठीक है, इसमें इतना उलझने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ देखिए पूरी रो के अंदर वन है, यहाँ पर पूरी रो के अंदर टू आ रहा है, यहाँ पूरी रो के अंदर वन वन एलिमेंट आ रहे हैं। नॉन जीरो एलिमेंट कितनी रो के अंदर है, वन टू थ्री, तो इसकी जो रैंक होगी वो क्या होगी, थ्री होगी। एक बात और, हमेशा अगर शॉर्ट अगर हम करें तो ये हमेशा याद रख लेना कि अगर मान लीजिए आपके पास कॉलम और रो में से जो भी छोटा होगा, जैसे कि मान लीजिए एम क्रॉस एन है, अगर आपके पास थ्री इंटू टू की मैट्रिक्स है, मतलब थ्री रो है और टू अगर कॉलम है, थ्री रो और टू अगर कॉलम है ना, तो आपको क्या देखना है, थ्री रो और टू कॉलम है तो जो छोटा होता है ना वही आपकी रैंक होती है। हंड्रेड वन परसेंट नहीं है, लेकिन बड़ी रैंक मुश्किल से होती है, छोटे वाली रैंक काउंट होती है, ठीक है, तो छोटी रैंक रहेगी उसकी। क्लियर है। दूसरा क्या होता है कि जैसे कि मान लीजिए डिटर्मिनेंट जो होता है, जो कि बहुत ये आसान तरीका है कि अगर आपको किसी की रैंक निकालनी है तो आप है ना बिल्कुल इजी तरीके से डिटर्मिनेंट निकाल दो। मान लीजिए आपके पास ये वाली एक मैट्रिक्स दे रखी है, आप इसका पहले डायरेक्ट डिटर्मिनेंट निकाल दो, ठीक है। डायरेक्ट डिटर्मिनेंट कैसे निकालेंगे, जैसे कि मान लीजिए आपने ये तो जीरो हो गया, दो केस तो जीरो आएंगे, लास्ट का देख लो वन, वन हो गया, ये जीरो फिर ये माइनस का टू, तो ये क्या आ रहा है माइनस का टू आ रहा है। इट मीन्स क्या है कि इसका जो डिटर्मिनेंट है ना वो माइनस का टू आया, तो इसकी जो रैंक होगी ना वो रैंक जो है वो थ्री होगी। ऐसा क्यों, क्योंकि आपने जो मैट्रिक्स ली थी, जिस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट ये थ्री आया है, ठीक है, जिस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट आपका माइनस टू आया है, न कि जीरो, अगर जीरो न होकर माइनस टू आया, कुछ ना कुछ एलिमेंट अगर आता है तो रैंक वही मैट्रिक्स की रहेगी, ठीक है। तो मान लो अगर आपने थ्री वाली मैट्रिक्स ली है तो आपका रैंक भी थ्री रहेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पर जीरो आ जाता थ्री पर, तो इसका जो डिटर्म, अगर यहाँ जीरो आ जाता तो इसका मतलब क्या है कि इसका डिटर्मिनेंट अगर जीरो आया तो इसकी रैंक थ्री ना होकर इसकी रैंक क्या हो गई आपकी, थ्री की बजाय क्या होगी, टू होगी। क्लियर है मेरी बात। अगर टू पर भी डिटर्मिनेंट अगर आपका जीरो आ जाता है, टू पर भी डिटर्मिनेंट जीरो आ जाता है, तो उसकी रैंक क्या होगी आपकी वन होगी, उसकी रैंक क्या होगी वन होगी। मेरी बात समझ आई, ठीक है। उसके बाद देखो इस तरीके से हमें रैंक, ठीक है। अब देखो तो देखिए अब आप हम करते हैं एग्जाम्पल, ठीक है। एग्जाम्पल से ही आपको क्लियर हो जाएगा, इसका इतना मोटा पढ़ने की आपको जरूरत ही नहीं है। जैसे कि मान लीजिए आपने एग्जाम्पल फर्स्ट ले रहे हैं हम, ठीक है। एग्जाम्पल फर्स्ट में क्या दिया हुआ है आपको, जीरो जीरो वन, ठीक है, जीरो टू और ये दिया हुआ आपको जीरो, यहाँ वन जीरो वन ये दिया हुआ है। अब आपको इसकी रैंक निकालनी है, ठीक है। अब आपको रैंक कैसे निकालनी है, मैंने आपको बताया कि आप इसका डिटर्मिनेंट निकाल दो, ठीक है। हम डिटर्मिनेंट जब इसका निकालते हैं तो हमने डिटर्मिनेंट निकाला तो ये माइनस का टू आया, तो यहाँ क्या आ गया आपका माइनस का टू। अगर इसका डिटर्मिनेंट जीरो आ जाता ना तो इसकी रैंक थ्री ना होकर इससे छोटे वाली रहती, ठीक है। लेकिन यहाँ पर माइनस टू आ गया, कुछ ना कुछ वैल्यू आई है, तो इट मीन्स इसकी जो रैंक है, rank of a matrix जो है वो क्या होगी आपकी, आपकी थ्री रहेगी। क्या रहेगी आपकी? थ्री, जिसको हम किससे डिनोट करते हैं? रो से, ठीक है। तो इसकी रैंक ऑफ ए क्या है आपकी? थ्री है। आप एग्जाम्पल चेक कर सकते हो। देखो ए का जो डिटर्मिनेंट है वो नॉट इक्वल टू जीरो आया, तो हम क्या कहेंगे? Rank of the given matrix is three. Clear है, बिल्कुल इजी से सोल्व हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखो find the rank of the matrix A is equal to में दिस। देखो ये क्वेश्चन जो है ये आपका एग्जाम में भी आया हुआ है बहुत बार। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है इसका एग्जाम्पल वो क्या दिया हुआ है, one two three three two one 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 one. आपको क्या बताना है, इसकी रैंक बतानी है। कैसे बताएँगे इसकी रैंक? सेम वही लॉजिक लगाना है हमें। क्या करेंगे हम, इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। सबसे पहले आप डिटर्मिनेंट निकालो। आपने क्या किया, इसका डिटर्मिनेंट निकाला, टू वन जा टू माइनस का वन माइनस का टू, ठीक है। ये क्या हो गया, थ्री वन जा थ्री माइनस का वन प्लस का थ्री, ये हो गया थ्री वन जा थ्री, एक मिनट, जब हमने इसका सेकंड का किया तो थ्री और माइनस का वन, ठीक है। अब इसको करेंगे तो थ्री माइनस का टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आ गया, वन माइनस में थ्री में से वन गया टू, टू टू जा फोर, माइनस का प्लस थ्री में से टू गया वन, तो ये थ्री आ गया। तो ये कितना आया आपके पास, जीरो आया। देखिए इसका डिटर्मिनेंट जो है वो आपके पास क्या आया, जीरो आया। जब डिटर्मिनेंट जीरो आता है तो रैंक जो है वो थ्री नहीं हो सकती। देन हम क्या चेक करेंगे, नेक्स्ट चेक करेंगे कोई, अ, टू मैट्रिक्स के लिए। Then we take two into two की मैट्रिक्स लेंगे, we take two into two matrix. तो टू वाली में कोई भी टू ले सकते हो आप, ये वाले भी ले सकते हो, ये वाले भी ले सकते हो, ये वाले भी ले सकते हो, कोई भी दो मैट्रिक्स में से लेनी है। तो मैंने स्टार्टिंग के ले लिए वन टू थ्री टू, ठीक है। अब आप इसका डिटर्मिनेंट निकालो। जब आप इसका डिटर्मिनेंट निकालते हो तो क्या निकलता है, देखो टू वन जा टू माइनस का टू थ्री जा सिक्स, तो ये कितना आया आपके पास, माइनस का फोर, तो ये क्या आ गया आपके पास, फोर आया। इसका जो डिटर्मिनेंट है वो क्या आया आपके पास, फोर आया। तो इट मीन्स क्या है, कुछ ना कुछ नॉन जीरो एलिमेंट आया है। ये डिटर्मिनेंट जो कुछ ना कुछ तो आया ही है ना, माइनस का फोर है, ठीक है। तो अब देखो कुछ ना कुछ वैल्यू आपकी आई है, तो इट मीन्स क्या है कि जो रैंक होगी आपकी, रैंक ऑफ ए जो है वो क्या कहलाएगी, टू पर आपका नॉन जीरो एलिमेंट आ रहा है तो आपकी रैंक भी क्या रहेगी, टू रहेगी। Row of A is equal to में क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। देखो आपका यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हो कि क्या मैंने जो बताया वो सही है, देखो यहाँ पर, ठीक है। तो मेरी जो रैंक है वो क्या है, टू है, क्योंकि टू ऑर्डर पर क्या है, नॉन जीरो एलिमेंट आते हैं। क्लियर है। उसी तरीके से आपका जो, अ, आपको बुक वाला एडजेक्ट देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, इतना आसान करवा रही हूँ मैं आपको। देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, इसका जो थर्ड एग्जाम्पल है थर्ड एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है आपको, 1 2 0 1, 1 2 1 3 और 2 4 2 6, ठीक है। अब आप कहोगे जी ये तो 4 की है, 4 वाला हम कैसे सोल्व करें? तो देखो मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब आपको रैंक निकालनी होती है तो हम जब रैंक निकालते हैं तो आपकी ये मैट्रिक्स कैसी बन रही है, थ्री इंटू फोर की बन रही है, इसके अंदर कॉलम कितने हैं 4 और रो कितनी है 3। तो मैंने आपको बताया था कि रैंक जो होती है वो 4 नहीं होगी, हमेशा ही वो क्या रहती है, छोटी रहेगी, किससे, 4 से। क्योंकि जो पहले, पहली बात मैंने यही बताई थी कि अगर आपके पास रो और कॉलम में से कोई भी वो, अगर आपके पास छोटा दिया हुआ है तो आपकी रैंक बड़ी नहीं होगी, वो छोटी ही रहेगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, तो हमें एक सिर्फ छोटी सी एक लाइन लिखनी है। आपको क्या लिखना है कि द ऑर्डर, आपको ये लाइन लिखनी है, the order of matrix is three into four का ऑर्डर है, therefore, therefore it can not, it can not have minor, it can not have minor of order 4, ठीक है। तो 4 तो कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। अब हम क्या लेंगे, अब हम 4 नहीं हो सकता तो हम क्या लेंगे, थर्ड के लिए लेंगे, ठीक है। हम कितने ऑर्डर के लिए लेंगे, थर्ड ऑर्डर के लिए। अब 3 ऑर्डर बनाने हैं आपको, वो 3, अब आपको थ्री इंटू फोर की बजाय थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स लेके चलना है। अब थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स आपके देखो ये वाली भी बन सकती है, ठीक है, आपके पास ये वाली भी बन सकती है, वो आपकी मर्जी है, आप कोई भी उठा सकते हो, ठीक है, आपकी मर्जी है, आप इसको पहले लिख दो, इसको बाद में। जैसे कि आपको देखो बुक में भी दिखाया गया है कि आपने पहले 1 और 2 और 0 कंटिन्यू ले लिए, उसके बाद ये छोड़ दिया, उसके बाद 1 2 1, 1 2 1 ले लिया, ठीक है, उसके बाद 1 0 1 ले लिया, फिर 2 0 1 ले लिया। वो आपकी मर्जी है, आप कोई भी, अ, जो, अ, थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स में से कोई भी एलिमेंट को उठा सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक यहाँ से उठा लिया, एक यहाँ से उठा लिया, एक यहाँ से, ऐसा नहीं, जैसे कंटिन्यूटी में वैसे ही लेना है, ठीक है। आप उनमें से कोई भी एक चेक कर लो, आपका ना आपको, आपको चारों चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। मान लीजिए कि मैंने क्या लिया, मैंने फर्स्ट ले लिया 1 2 0, ठीक है, 1 2 1 और 2 4 2 ही ले लिया, ठीक है। अगर इसी का डिटर्मिनेंट अगर 0 के बराबर आ गया ना तो सबका डिटर्मिनेंट 0 के बराबर आएगा, ये तो कंफर्म है, ठीक है। तो अब हम इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो ये ले लिया 2 2 जा 4, 4 आ गया यहाँ पर भी, माइनस का 2, 2 1 जा 2, माइनस का 2 और वहाँ 0 है ही, तो ये देखो ये तो 0 आ रहा है। इट मीन्स आपका डिटर्मिनेंट ए जो है वो अगर 0 के बराबर आ रहा है तो आपका जो rank of Matrix जो है वो 3 भी नहीं होगा। देखो 4 भी नहीं रहा, 3 भी नहीं रहा। अब हमें किसके लिए चेक करना है, अब हमें चेक करना है, ये लाइन हमें लिखनी पड़ेगी कि all, Minor of order three is zero, three is zero. तो रैंक जो है इसका मतलब वो थ्री भी नहीं हो सकती, थ्री से छोटी होगी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, कोई भी टू वाली ले लेते हैं, कोई भी टू, कोई भी टू ले लो, मैंने तो फर्स्ट ही उठानी है, ठीक है। तो मैंने फर्स्ट उठा ली, ठीक है। फर्स्ट अगर मैं उठाती हूँ तो देखो टू वन जा टू और माइनस का टू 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 वन जा टू, ये तो बात तो फिर यहीं पर खत्म हो जाती है, ठीक है। कोई इसने ये कहा है कोई भी एक, वी कंसीडर कोई भी एक जो है वो नॉन जीरो आ जाए, अगर कोई भी एक नॉन जीरो आ जाए तो और कोई उठा के देख लो एक बार, ठीक है। ये तो जीरो आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी एक उठा के देख लो, कोई भी हम उठा के देख लेते हैं, इसको ही ले लेते हैं, ठीक है, इसको ले लेते हैं। <clears throat> वन टू टू फोर, ठीक है, कोई भी हमें उठा के देखनी है तो हम क्या करेंगे, फोर वन जा फोर और ये क्या आ रहा है टू टू जा फोर, ये भी फोर आ रहा है, ठीक है, तो भी बात नहीं बनी। कहने का मतलब ये है कि आपको सारे केस जो है टू टू के वो सारे सोल्व कर करके देखने पड़ेंगे, कोई सारे आप, अ, सोल्व कर करके देखोगे, कई-, कोई भी एक अगर ऐसा आ गया जो कि जीरो के बराबर नहीं है तो आपकी रैंक ऑफ टू है, अदरवाइज आपकी रैंक ऑफ जो है वो उससे भी छोटी रहेगी, वन रहेगी, ठीक है। तो देखिए हम क्या करेंगे अब, जैसे इसने बुक में भी आपको ये अलग-अलग दिखाए थे, तो आप मैंने फर्स्ट एक आपको सोल्व करके दिखाया था, लेकिन आपको करके तीनों चारों को करके देखना है, ठीक है, चारों को ही करके देखना है, क्लियर है। मैंने इसलिए एक ही उठाया था क्योंकि मेरा एक में ही नॉन जीरो आ गया। अगर मेरा एक में ही नॉन जीरो एलिमेंट आ रहा है तो मुझे आगे सोल्व करने की जरूरत ही नहीं है, चाहे वो बेशक जीरो आ जाए, ठीक है। तो उसके बाद देखो, अब मैं सेकंड वाले में इसलिए करके देख रही हूँ क्योंकि मैं जो भी उठा रही हूँ उनमें जीरो आ रहा है, ठीक है। तो कोई भी ऐसा उठा के देख लो जिसमें जीरो ना आए, इसमें भी जीरो आ रहा है, इसमें अगर मैं उठाती हूँ तो ये भी जीरो आ रहा है, अगर मैं ये उठाती हूँ तो ये जीरो नहीं आ रहा। कैसे देखो, अगर मैंने जीरो और वन और वन और थ्री लिया, दो मैट्रिक्स ये ली, तो इसमें जो डिटर्मिनेंट है वो जीरो माइनस वन आ रहा है, ठीक है। तो इट मीन्स क्या आ रहा है, माइनस वन आ रहा है, तो नॉन जीरो आ गया। तो कम से कम एट लीस्ट जो है, एट लीस्ट अगर बोलेगा वो, ये बात आपको लिखनी है, एट लीस्ट वन माइनर जो है ना, वन माइनर एट लीस्ट, ये जो वन माइनर है ऑफ ऑर्डर टू का, ऑफ ऑर्डर टू का एट लीस्ट इसीलिए लिखा है क्योंकि सब में जीरो आ रहा है, कम से कम एक ऐसा एलिमेंट है, अ, टू का is non zero, is non zero, ठीक है। And all minor of order order three is zero, ठीक है। Then rank of matrix is two, then rank of matrix क्या कहलाएगी आपकी, टू कहलाएगी, क्योंकि इन सब के लिए, इन सब के लिए जो आपकी रैंक आ रही थी, देखो ये लाइन मैंने इसलिए लिखी है, इन सब की जो रैंक आ रही थी सबकी जीरो जीरो आ रही थी, ठीक है, सबकी जीरो जीरो आ रही थी, इसीलिए मैंने सबको सोल्व करके देखना है। अगर मान लीजिए एक की भी अगर नॉन जीरो आ जाती ना, अगर एक की भी नॉन जीरो आ जाती तो रैंक आपकी वही रहती, थ्री रहती। मैंने नहीं किया सोल्व, मुझे पता है, ठीक है, लेकिन आप करके देख लेना। उसके बाद देखो क्या दिया हुआ है, फाइंड द, एग्जाम में तो करके देखना ही पड़ेगा आपको। Find the rank of the matrix A आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए, फोर्थ में आपको क्या निकालना है, आपके पास क्या दे रखा है मैट्रिक्स में, three four one two, three two one four, five six two four. उसके बाद देखो तो हम क्या निकालेंगे, आपके पास ये क्वेश्चन है, हमें इसकी रैंक निकालनी है। तो इसकी रैंक निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसकी जो मैट्रिक्स है वो थ्री इंटू फोर की है, तो रैंक तो इसकी कभी भी फोर हो नहीं सकती, तो हम क्या कहेंगे, ये लाइन लिखेंगे, जो द ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, ये जो ऑर्डर है मैट्रिक्स का वो क्या है, थ्री इंटू फोर का है। अगर ये थ्री इंटू फोर का है तो देयर फोर लिख कर, therefore it can not have minor of order four, ठीक है, इसको हम ऑर्डर फोर के केस में नहीं लिख सकते, ठीक है। अब देखो, अब आप कहोगे कि ऑर्डर, अ, फोर के केस कैसे, क्योंकि देखो बेटा फोर, अ, फोर के केस में तो लिख ही नहीं सकते ना, क्योंकि हमें डिटर्मिनेंट सिर्फ एक तो टू का आता है, एक थ्री का आता है, फोर का हमें आता ही नहीं है, क्योंकि कभी बुक में भी नहीं आया और ना हमने किया। तो इसीलिए इस, इसने क्या बोला है कि माइनर ऑफ ऑर्डर जो है वो फोर का, अ, सोल्व नहीं होगा, ठीक है, क्लियर है, उसका डिटर्मिनेंट नहीं निकलेगा। तो हम क्या करेंगे, कंसीडर करेंगे ऑर्डर माइनर का थर्ड ऑर्डर के लिए, ठीक है। हम क्या करेंगे, consider a third order minor, ठीक है, हम सीधा थर्ड पर चले जाएँगे, कोई भी थर्ड उठा लो, मैंने स्टार्टिंग के ही उठा लिए, three four one, three two one, five six two, ठीक है। इसको हमें इसका डिटर्मिनेंट निकालना है, मैंने डिटर्मिनेंट निकाल दिया। जब मैंने इसका डिटर्मिनेंट निकाला तो ये मेरा हो रहा है फोर माइनस सिक्स माइनस का four, six minus five plus one, eighteen minus ten, ठीक है। इसका जो आंसर आ रहा है वो क्या आ रहा है, थ्री इंटू माइनस का टू माइनस का फोर इंटू वन और प्लस वन इंटू में एट, ठीक है। सॉल्यूशन जब करती हूँ तो मेरा आ रहा है माइनस का टू, जो कि नॉट इक्वल टू जीरो। देखो अगर ये नॉट इक्वल टू जीरो आ गया ना, मुझे और माइन और माइनर के केस चेक करने की जरूरत ही नहीं है थ्री वाले। जैसे कि मान लीजिए हमने इस क्वेश्चन में किया था, इसमें क्या था, सारे अलग अलग सोल्व किए थे। वो पता है क्यों किए थे, क्योंकि एक जीरो आया था, एक जीरो आया तो फिर मुझे दूसरा भी चेक करना पड़ा कि दूसरा जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा, फिर तीसरा भी चेक करना पड़ा, फिर चौथा भी चेक करना पड़ा, और फिर चारों जीरो आ गए। तो चारों जब जीरो आए तो रैंक जो है वो मेरी ये वाली नहीं रही थ्री वाली। लेकिन यहाँ पर एक ही एलिमेंट, एक ही सॉल्यूशन, एक ही माइनर को चेक करने पर मेरा नॉन जीरो एलिमेंट आ गया। इट मीन्स इसकी जो रैंक है वो थ्री हो सकती है। इसकी जो रैंक है वो क्या हो सकती है, थ्री हो सकती है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे कि rank of A is equal to में क्या आएगा, थ्री आएगा। क्या आएगा, थ्री आएगा। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या दिया हुआ है, show that no skew symmetric matrix can be of the rank one. इसने ये बोला कि आ, कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स नहीं है जिसकी रैंक वन आए। ऐसा क्यों, ठीक है, कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक ऐसी नहीं है जिसकी रैंक जो है वो वन आ जाए, मतलब आ, उसकी रैंक या तो टू आएगी, ठीक है, वन कभी भी नहीं आएगी, कितनी भी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ले लो। तो देखो आपको एक एग्जाम्पल लेके सोल्व करना पड़ेगा, ठीक है। इसने तो फोर इंटू फोर का ही एग्जाम्पल लेके सोल्व किया है, ठीक है। तो देखिए आगे हम कैसे करेंगे, ठीक है। मैंने कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक्स थ्री ऑर्डर की मान ली, ठीक है, उसने फोर की ली है लेकिन मैंने तो थ्री की ले ली, ठीक है। आप थ्री से भी इसको सोल्व कर सकते हो, थ्री इंटू थ्री से। तो आप फर्स्ट इसका डिटर्मिनेंट निकाल के देख लो। आप क्या करोगे, इसका डिटर्मिनेंट निकाल के देख सकते हो। तो हम क्या करेंगे, इसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं, माइनस का एच, फर्स्ट तो जीरो ही है। हमेशा याद रखना स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में आप पूछोगे कि ये जीरो कहाँ से है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की पहचान होती है कि डायगोनल पर सारे एलिमेंट जो होते हैं वो जीरो होने चाहिए, ठीक है। जब भी आप अपनी तरफ से कोई स्क्यू सिमेट्रिक लिखते हो तो पहले हमेशा जीरो जरूर लिखो डायगोनल पर। उसके बाद अगर यहाँ पर एच और जी लिखते हो तो इनका अपोजिट जो होता है उसके माइनस एच होगा, यहाँ पर जी का माइनस एच होगा और यहाँ का माइनस एफ होगा। ये होती है स्क्यू सिमेट्रिक लिखने की पहचान कि ए आई जे जो है वो किसके बराबर होगा आपका, ए जे आई माइनस के साथ में, क्लियर है, इसके बराबर होता है, ठीक है। अब देखो माइनस का एच हुआ, अगर मैं इसका डिटर्मिनेंट निकालती हूँ तो ये तो जीरो हो गया, ये माइनस का जी एफ हो गया, ठीक है, प्लस का एफ, एफ फिर ये लेंगे तो ये हो जाएगा एच एफ। अब देखो ये क्या बना, माइनस का माइनस माइनस प्लस हो गया तो एच एफ जी और ये भी प्लस में एच एफ जी बना, एच एफ का स्क्वायर बना, ये क्या बना, एच एफ का स्क्वायर। तो देखो मेरे पास नॉन जीरो एलिमेंट आया, क्या आया, नॉन जीरो एलिमेंट आया, जीरो नहीं आया, नॉन जीरो एलिमेंट आया। इट मीन्स इसकी रैंक क्या हो जाती है, इसकी अगर मैं रैंक की बात करूं, rank of स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, तो वो क्या है मेरी थ्री हो रही है। क्या हो रही है, थ्री हो रही है, ठीक है। उसके बाद अगर मान लीजिए उसने कहा कि अगर मैं ऐसा मान लूं कि अगर मैं टू की भी लेके चलूं, टू भी लेके चलूं, suppose at least one of these element say H is a not equal to zero, ठीक है। मान लीजिए कि मैंने ये ले लिया कि एच जो है वो इक्वल टू जीरो नहीं है और सारे जीरो है, और सारे क्या है, जीरो के बराबर है, ठीक है। अगर सारे जीरो के बराबर है, थर्ड वाला तो मैंने सॉल्व कर दिया कि इसकी रैंक थ्री हो सकती है। अब टू वाला भी तो चेक करना है ना, तो टू वाला चेक करने के लिए मैंने लेट कर लिया कि let H is not zero and all is zero. अगर ऑल इज जीरो है तो देखो यहाँ पर ये जीरो हो जाएगा, जीरो प्लस जीरो, क्योंकि एफ जीरो है तो ये भी जीरो हो गया, तो जीरो, तो रैंक थ्री तो नहीं होगी, ठीक है। Rank of A not equal to three, तो हम क्या करेंगे, टू के लिए चेक करेंगे। टू के लिए अगर हमें चेक करना है तो हम क्या लेंगे, ये तो सारे एलिमेंट आपके जीरो है, सिर्फ ये वाला जीरो नहीं है, तो जीरो एच माइनस का एच और जीरो ये लेके चलो, ठीक है। ये लेके अगर हम चलते हैं तो ये तो जीरो हो जाएगा, लेकिन ये क्या हो जाएगा, प्लस का एच का स्क्वायर हो गया, तो यहाँ पर क्या होगा, इसका मतलब इसकी जो रैंक है वो ए इज इक्वल टू में क्या हो जाएगी आपकी, टू कहलाएगी रैंक, क्योंकि जीरो नहीं आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जीरो आ नहीं रहा तो इसकी रैंक क्या कहलाएगी आपकी, टू कहलाएगी। तो देखो या तो रैंक जो है वो टू होगी या टू से बड़ी होगी, या तो इसकी रैंक टू कहलाएगी या फिर टू से बड़ी कहलाएगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए अगर आप कहो कि इसकी रैंक जो है वो वन, वन नहीं हो सकती क्योंकि ये एलिमेंट आपने जीरो नहीं माना। अगर ये आपने जीरो नहीं माना तो यहाँ पर एच की वैल्यू कुछ ना कुछ है, कुछ ना कुछ है, तो मैंने बताया ना कोई भी एक एलिमेंट जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए। तो हम क्या कहेंगे कि rank of A not equal to one, तो no skew symmetric matrix can be of the rank one. तो this method proof can be easily skew symmetric matrix of the order any order. तो इसने कहा कि स्क्यू सिमेट्रिक आप किसी भी ऑर्डर की ले लो, उसका जो रैंक है वो कभी भी वन नहीं आएगा, उससे ज्यादा ही आएगा। उसका जो रैंक है वो कभी भी वन नहीं आएगा, वन से ज्यादा आएगा। क्लियर है? सिर्फ इतना ही हमें, ये तो एक एग्जाम्पल था जो हमें बताना था, समझाना था और कुछ नहीं था, इसका कोई लॉजिक नहीं है करने का, ठीक है। तो देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्स्थ क्वेश्चन, उसमें क्या दिया हुआ है वो देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया हुआ है थ्री एक्स माइनस का eight, find the value of the x. आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। जबकि इसकी रैंक जो है ना वो लेस देन टू है, मतलब थ्री नहीं है। अगर थ्री इसकी रैंक नहीं है, इट मीन्स क्या है कि इसका जो डिटर्मिनेंट है वो किसके बराबर है, जीरो के। देखो इसका डिटर्मिनेंट जब जीरो के बराबर है जब भी तो इसकी रैंक जो है वो थ्री ना होकर इससे छोटी होगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम सीधा इसका क्या निकालेंगे, पहले डिटर्मिनेंट निकालेंगे। जो ए का डिटर्मिनेंट है वो किसके बराबर है, जीरो के। उसने स्टेटमेंट में ही बोल दिया कि उसकी रैंक जो है वो थ्री तो है ही नहीं, या तो टू मिलेगी या टू से क्या मिलेगी, छोटी मिलेगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। आप या तो पहले ऐसा कर लो कि इन सबको जोड़ लो, और भी इजी हो जाएगा करना। हम क्या करते हैं, उससे पहले इन सबको जोड़ देते हैं, ठीक है। रो इक्लियन मेथड जो हम लगाते थे कि हम क्या करते हैं, आर वन टेंस टू, क्योंकि ऐसे अगर आप डिटर्मिनेंट निकालोगे तो थोड़ा लंबा हो जाएगा, आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, वो आपकी मर्जी है। तो मैं क्या करती हूँ, आर वन में क्या कर देती हूँ, R one plus R two plus R three add कर दिया, ठीक है। सारी आर वन में मैंने क्या कर दिया, R one plus R two add कर दिया। देखो तो यहाँ क्या हो जाएगा, जब मैं इसमें ये ऐड करूँगी तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस का टू हो जाएगा, यहाँ पर भी थ्री एक्स माइनस का टू और यहाँ भी थ्री एक्स माइनस का टू, ठीक है। मैंने क्या किया, R one R two R three इनको जोड़कर आर वन में लिख दिया। यहाँ थ्री है, यहाँ थ्री एक्स माइनस का एट है, यहाँ थ्री है, यहाँ three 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 x minus का एट। यहाँ अगर मैं इसको कॉमन ले लूँ, थ्री एक्स माइनस का टू बाहर ले लेती हूँ, ठीक है। क्या बच गया यहाँ पर मेरे पास मैट्रिक्स के अंदर, वन वन वन, यहाँ थ्री, थ्री एक्स माइनस का एट और ये थ्री है, ये थ्री थ्री, ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस का एट, ठीक है। इसको अब आप है ना डायरेक्ट भी सोल्व कर सकते हो या फिर इसके अंदर रो रिड्यूस मेथड और भी लगा सकते हो, ठीक है। देखो इसने तो डायरेक्ट किया हुआ है, तो अब हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट कर देते हैं। जब मैं इसको डायरेक्ट करती हूँ तो क्या करूँगी, इसका डिटर्मिनेंट निकालूंगी तो वन, जब ये लिया तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस का एट का होल स्क्वायर माइनस का थ्री थ्री जा नाइन माइनस का वन, ठीक है। अब क्या लेंगे, ये हो जाएगा थ्री इंटू में थ्री एक्स माइनस का एट और ये हो जाएगा आपका थ्री थ्री जा नाइन प्लस वन, फिर ये लेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन माइनस में थ्री, थ्री एक्स माइनस का एट, ठीक है, थ्री एक्स माइनस का टू वन। अब देखो इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो तीन तीन नौ एक्स का स्क्वायर, अठू अठू चौंसठ, तीन अठे चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस एक्स माइनस का नौ माइनस का वन, ये हो जाएगा तीन तीन नौ एक्स, तीन अठे चौबीस माइनस माइनस प्लस का चौबीस हो जाएगा, ये नौ है, ठीक है। ये माइनस का माइनस का है, ये माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा, ठीक है। आगे क्या दे रखा है, प्लस नौ माइनस का तीन तीन नौ एक्स प्लस तीन अठे चौबीस, ये हो जाएगा तीन एक्स माइनस का दो। अब देखो नौ एक्स का स्क्वायर अगर इसमें से ये प्लस का चौंसठ माइनस का अड़तालीस, ये अड़तालीस एक्स है, ये माइनस का नौ एक्स है, ये माइनस का नौ एक्स है, जब मैं इनको जोड़ूंगी तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नौ और नौ, माइनस वाले को पहले काट देते हैं, नहीं सॉरी इसको नहीं कटेगा, ये नहीं कटेगा, ये माइनस का नौ है, ये प्लस का नौ है, कट गया, ठीक है। अब देखो कुछ कट रहा है, I think so कुछ भी नहीं कट रहा है ना। ये माइनस का है, ये प्लस का है, ये प्लस का होना चाहिए, ये प्लस का है, प्लस का, और ये माइनस माइनस प्लस माइनस में कोई गलती हुई है क्योंकि यहाँ माइनस का अड़तालीस एक्स है, माइनस का ही आना चाहिए था ये तो। चलो ऐड करके देख लेते हैं, पता चल जाएगा। ये नौ एक्स का स्क्वायर है ना, माइनस का अड़तालीस प्लस का नौ कितना हो गया, माइनस माइनस अठारह करना है, आठ और आठ सोलह, चार और एक पाँच और एक छः, ये माइनस का छियासठ एक्स हो जाएगा, माइनस का छियासठ एक्स। अब ये, ये और ये ऐड हो चुका है। अब क्या बचा, सिक्सटी फोर, माइनस का नाइन से प्लस का नाइन कट गया, ठीक है। अब क्या बचा, प्लस का ट्वेंटी फोर प्लस का नाइन सिर्फ, और एक प्लस का ट्वेंटी फोर और बच गया, तो तीन एक्स माइनस का दो। अब देखो नौ एक्स का स्क्वायर माइनस का छियासठ एक्स प्लस में ये जोड़ दो अड़तालीस, अड़तालीस और चौंसठ, छः और चार दस और एक ग्यारह, ग्यारह एक दो और एक सौ इक्कीस, ये आया, ठीक है। तीन एक्स माइनस का दो, जब आप, जब आप इसके गुणनखंड करोगे तो आपके पास जो सॉल्यूशन आएगा वो तीन एक्स माइनस का ग्यारह, ठीक है, और तीन एक्स माइनस का ग्यारह, ये हो जाएगा इसका सॉल्यूशन, ठीक है। क्योंकि देखो ग्यारह और ग्यारह से इक्कीस बनता है, एक सौ इक्कीस, ये सॉल्यूशन हो जाएगा। अब जब मैं इसके तीन एक्स माइनस का दो इसको जीरो के बराबर रखती हूँ तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाती है मेरी, दो बटे तीन। इसी तरीके से एक्स की वैल्यू मेरी क्या आ जाएगी यहाँ पर, ग्यारह बटे तीन। मुझे एक्स की वैल्यू ही निकालनी थी, बस मेरा यही आंसर था, ठीक है, कोई डाउट नहीं है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आपको क्या दिया बेटा, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आपको दिया हुआ है फाइंड द कंडीशन, आपको कंडीशन निकालनी है under which rank, under which rank of the one zero zero zero, ये वाली आपको इक्वेशन दे रखी है, ठीक है। उसने बोला will be less than three, इसकी जो रैंक है ना वो लेस देन थ्री होगी। Also find the that rank, आपको इसकी रैंक भी निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो उसने क्या बोला है कि हमें पी की वैल्यू भी निकालनी है इसके अंदर, क्या निकालनी है, पी की वैल्यू भी निकालनी है, फिर उसके बाद उसके अंदर रैंक भी निकालनी है, ठीक है। तो देखो इसने जो है ना सबका अलग अलग लिया, क्यों? क्योंकि हमें पहले उसने ये बोला है will be less than three होगी, इसकी जो रैंक है वो लेस देन थ्री होगी, और यहाँ पर मेरे पास फोर दे रखी है, वन टू थ्री फोर, तो मुझे थ्री थ्री का तो बनाना पड़ेगा ना, तो मैंने क्या माइनर जो वो थ्री थ्री के बनाने पड़ेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि आपके पास फोर और थ्री दे रखी है, तो अगर आपको ऐसे दे रखा है थ्री इंटू फोर या फोर इंटू थ्री दे रखा है तो आपकी जो रैंक होगी वो थ्री होगी। तो थ्री बनाने के लिए मुझे ऐसे बनाना पड़ेगा, कोई भी थ्री ले लिया, ये थ्री उठा लो चाहे ये थ्री, जितने भी थ्री बनते हैं ना वो सारे उठाने हैं आपको, ठीक है। और सारे ही उठाकर चेक करने हैं कि किसकी जो रैंक है वो आपकी थ्री के बराबर नहीं आती है, ठीक है। तो देखो हम क्या करेंगे, हमने अलग-अलग क्यों किया इसके अंदर, सबको मतलब सबकी चेक करनी क्यों है। एक तो हम पी का केस चेक कर लेंगे जिससे मेरे पी की वैल्यू निकल जाएगी, एक ऐसा केस ले लेंगे जिसमें सिर्फ क्यू भी आ रहा हो तो हम क्यू वाला केस ले लेंगे जिसमें क्यू की वैल्यू भी निकल जाएगी। अगर मैं दोनों को साथ में लेके चलूँगी ना पी और क्यू को, तो मेरी एक भी वैल्यू नहीं निकल पाएगी। आगे समझ में? तो पहले एक बार पी वाला ले लो फिर क्यू वाला ले लेना। मेरी बात समझे या नहीं समझे? ठीक है, इस तरीके से हमें ये क्वेश्चन करना पड़ेगा। तो देखो आपको स्टेटमेंट में क्या दे रखा है, स्टेटमेंट में आपको दे रखा है कि आपके पास वन जीरो जीरो है, zero P minus two two है, जीरो है क्यू माइनस वन और पी प्लस टू है, यहाँ जीरो है, जीरो है, थ्री है। इसकी रैंक बोल दी विल बी थ्री से कम होगी, ठीक है। तो इट मीन्स क्या है कि थ्री वाला तो जीरो के बराबर होगा। तो मान लीजिए आपने कोई भी ऐसी रैंक उठा ली, कोई भी माइनर ऐसा बना लिया जिसके अंदर एक वैल्यू आ रही है, चाहे क्यू की ले लो चाहे पी की ले लो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। देखो अगर मैं क्यू की वैल्यू उठाती हूँ, मान लीजिए मैंने ना वन जीरो जीरो ये उठाया, फिर जीरो पी माइनस टू ये उठाया, अगर मैं खाली क्यू की उठाती हूँ ये छोड़ देती हूँ, तो क्यू वाली अगर मैं उठा रही हूँ ना तो देखो मेरे पास ये जरूर आ रहा है, ये वाली चीज़ जरूर आ रही है, आ रही है ना। या फिर हम ऐसा करते हैं one zero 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 Q minus one zero zero two, तब भी आ रहा है। अगर मान लीजिए मैं ये लेती हूँ one zero, zero one Q mi Q minus one zero लेती हूँ, फिर जीरो, फिर पी प्लस टू आ रहा है, आ रहा है ना। मतलब अगर मैं क्यू को लेती हूँ ना तो इसके साथ पी प्लस टू जरूर आ रहा है, ठीक है। अगर आप खुद भी ट्राई करके देख लो, अगर मान लीजिए आप सोचो मैं ये वाली लेना ही ना चाहूँ तो, तो देखो मैं कौन सी लूँ फिर, वन ये, ठीक है, ये वाली वन ये तीन ले लेती हूँ, वन जीरो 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 ये वाली लेती हूँ तब भी ये आ रहा है, आ रहा है ना, हर केस में आ रहा है ये, हर केस में इसके साथ पी जरूर आएगा, तो फिर मेरा क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा। तो मैं एक बार क्या करती हूँ, कोई ऐसा माइनर ले लेती हूँ जिसमें पी ना आ रहा हो, ठीक है। वन जीरो जीरो मान लीजिए मैंने ये वाली ले ली, ये वाली ले ली और एक ये वाली ले ली, तो जीरो पी माइनस का टू और टू और जीरो जीरो थ्री, इसमें देखो क्या वो नहीं आ रहा। इससे क्या होगा कि मेरा इसका जो डिटर्मिनेंट है ना, एम वन का जो डिटर्मिनेंट है वो जीरो के बराबर है, तो इसका डिटर्मिनेंट निकाल दो, मैंने डिटर्मिनेंट निकालना है, तो ये कितना हो जाएगा तीन पी तीन दूनी छः बराबर जीरो, तो पी की वैल्यू क्या आ जाएगी छः बटे तीन, तीन दूनी छः, तो पी की वैल्यू क्या आ गई मेरी दो आ गई। अब पी की वैल्यू दो आ चुकी है, अब चाहे क्या के साथ पी वाला ले लो, क्योंकि उसमें हम दो रख देंगे तो हमारी जो है ना एक वैल्यू खत्म हो जाएगी, ठीक है, न्यूमेरिक आ जाएगी, अननोन नहीं रहेगी, फिर हम आराम से क्या को निकाल सकेंगे। मेरी बात समझ गए? तो मैं ऐसा ले लेती हूँ कि मैंने वही ले लिया जो मैं हम बात कर रहे थे। मान लीजिए मैंने लेट कर लिया उसको, एम टू है कोई, one zero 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 Q minus one P plus two, ठीक है, जीरो जीरो और थ्री, ये ले लिया, ठीक है। अब इसके अंदर पी की वैल्यू मेरी क्या आई है, टू आई है, तो मैं रख दूँ यहाँ पर, यहाँ पर लिख देना put P is equal to में टू, तो one zero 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 Q minus one, P की जगह पर टू रखोगे तो फोर हो गया, ठीक है, क्योंकि टू और टू फोर हो जाएगा। उसके बाद देखो क्या रखा है, जीरो जीरो थ्री हो गया। अब मैं इसका डिटर्मिनेंट निकालती हूँ तो ये कितना हो जाएगा, तीन क्यू माइनस का three is equal to zero, तो तीन क्यू बराबर तीन, तो क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई ना क्यू की वैल्यू। देखो अब, अब मेरे पास क्यू की वैल्यू क्या आ गई है, वन आ चुकी है। अब अगर मैं ना किसी भी एक के अंदर रखूं, इसने क्या बोला है, फाइंड द रैंक भी निकालनी है मुझे, क्या बोला उसने, फाइंड द रैंक निकालो। पी की वैल्यू भी आ चुकी है मेरी, क्यू की वैल्यू भी आ चुकी है, तो अब हम सीधा चेक करेंगे कि इसकी रैंक क्या आ सकती है। तो मैं कोई भी, अ, क्यू की वैल्यू जैसे कि मान लीजिए यही उठा लेती हूँ, पहले मैंने यहाँ पर रख दी one zero zero zero, Q की वैल्यू वन तो जीरो हो गया, ठीक है, ये फोर हो गया, जीरो जीरो थ्री। अगर मैं इसकी रैंक निकालती हूँ, इसका डिटर्मिनेंट अगर निकालती हूँ तो वो जीरो के बराबर आ रहा है, ठीक है, तो इसकी रैंक जो वो थ्री तो हो ही नहीं सकती, नॉट इक्वल टू थ्री। अब हम टू के लिए चेक करेंगे, ठीक है, तो मैं क्या करूँगी, कोई भी टू के लिए कोई भी मैट्रिक्स टू वाली उठा के देख लेती हूँ, ठीक है, कि इसकी रैंक टू आ सकती है या नहीं आ सकती। तो टू वाली जब मैं उठाऊंगी, मेरे पास पहले मैंने पूरी वाली जो मेरे पास मैट्रिक्स है उसके अंदर वैल्यू पुट कर देती हूँ सारी, वन जीरो जीरो जीरो, यहाँ two minus two zero two, यहाँ जीरो आ जाएगा, ये जीरो, ये टू प्लस टू फोर, ये जीरो जीरो और ये थ्री, ये वाली मैट्रिक्स बन रही है मेरी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे पास तो ये वाली चीज़ बन गई, तो अब हम क्या करें, अगर मैं इनमें से कोई भी, देखो कोई भी दो टू इंटू टू वाली मैट्रिक्स कोई भी उठा लो, कोई भी, अगर एक भी नॉन जीरो आ गई ना तो वही रैंक होगी। देखो अगर मैं ये वाली उठाती हूँ तो ये जीरो आ रही है, ये रे, ठीक है, ये उठाती तो भी जीरो, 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 कोई भी दो ऐसी उठा लो जो जीरो नहीं, सारी कर करके देखनी है। लेकिन आपको अगर लग रहा है कि इसमें से ना कोई दो उठाने पर जीरो नहीं आ रहा तो वो उठा लो। जैसे कि मान लीजिए मैंने उठाया वन और जीरो, वन और ये वाली जीरो, जीरो और फिर ये वाली टू, ये उठा लिया। अगर मैं इसका डिटर्मिनेंट निकालती हूँ, इसका डिटर्मिनेंट अगर मैं निकालती हूँ तो क्या आ रहा है मेरा, टू आ रहा है, तो इट मीन्स <coughs> इसकी जो रैंक है वो क्या आ रही है, टू आ रही है। मेरी बात समझ गए कि इसकी रैंक जो है वो मेरी क्या आ रही है, टू आ रही है, ठीक है। तो rank of A is equal to में क्या लिखेंगे हम, टू लिख देंगे। इस तरीके से कोई भी अगर एक भी ऐसा आ जाए ना नॉन जीरो शो करता है तो आपको आंसर में वही लिखना है। क्लियर है। इस तरीके से मेरे पास 2.1 एक्सरसाइज के एग्जाम्पल कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। इसमें 2.2 के जो एग्जाम, अ, एक्सरसाइज के हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।